गुड मॉर्निंग, नमस्ते, जय जगन्नाथ। आज हमारा एक त्यौहार है उड़ीसा के तो उसमें उस उस त्यौहार का नाम है Prathamastami. जो Prathamastami में हम लोग क्या करते हैं ना जो घर में जो बड़े बच्चे रहते हैं उनके लिए मामा के घर से कपड़े आते हैं तो वो नहा धो के अच्छे से नया कपड़ा पहन के फिर घर में पीठा बनता है, हल्दी पत्ते का जो पीठा रहता है वो बनता है। और वो बनने के बाद बच्चे को अच्छे से तैयार करके फिर उसको कैसे हम लोग पूजा करते हैं और खाना खिलाते हैं उनको तो वो मैं आगे है वीडियो में दिखा रही हूँ। तो अभी मैं सुबह के टाइम है तो जल्दी जल्दी घर साफ़ सुफ करके झाड़ू वगैरह लगा दिया हूँ झाड़ू वगैरह लगा रही हूँ। तो झाड़ू वगैरह लगाने के बाद मैं नहा धो के अच्छे से तैयार होके फिर वो पीठा के लिए मैं रेडी रेडी करूँगी क्या क्या चाहिए उसमें, उसके लिए। और मेरा बेटे को भी मैं नहला के अच्छे से साफ़ करके अच्छे से नए कपड़े पहना लूँ, पहना दूँगी। तो अभी मैं गैस, झाड़ू तो लग गया, अभी गैस वगैरह पोछा भी हो गया है। और जो डब्बे वगैरह भी रहता है वहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा कपड़े घुमा देती हूँ, गीला घुमा देती हूँ, गीला कपड़े हमेशा। तो थोड़ा सा अच्छा लगता है। और मैं अभी नहा के आ जाऊँगी। तो चलिए मैं वो पीठा के लिए क्या क्या चाहिए वो कर देती हूँ। तो वो मैंने गुड़ को पिघला दिया है और गीला वाला जो नारियल रहता है उसको कीस के फिर मैंने उसको डाल दी हूँ गुड़े, गुड़ में। तो अच्छे से मिला देती हूँ गुड़ में और नारियल को और इलायची और काली मिर्च का जो पाउडर रहता है उसको भी अच्छे से मिला दिया हूँ। और वो अभी हो गया है नारियल और गुड़ का जो स्टफिंग है वो हो गया है रेडी। और इडली का छाछ जो रहता है उसमें मैंने पानी डाल के उबालने के लिए रख दी हूँ। और उसमें जो पीठा चाहिए उस, उसका जो मेन पत्ते रहते हैं हल्दी के पत्ते तो हल्दी के पत्ते पत्ते में हम लोग कैसे पीठा बना रहे हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो हल्दी के पत्ते में हम लोग क्या करते हैं ना, जो इडली का बैटर रहता है वो बैटर में ऐसे हल्दी के पत्ते में डाल के उसमें नारियल का स्टफिंग दे के फिर ऐसे उसके ऊपर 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 ऐसे रख देते हैं और अच्छे से भाप आके वो पक जाता है। तो देखिए ये कैसे मैंने रखा है, वो बिल्कुल नहीं निकलेगा पत्ते से, वो उसके भाप से पक जाता है तो नहीं निकलता है। तो उसके लिए हम लोग क्या सब्ज़ी बना रहे हैं, तो मैं चने के, चने आलू की सब्ज़ी बना रहा हूँ। तो चने आलू की सब्ज़ी में मैं प्याज वगैरह सब डाल दी हूँ और अभी मसाला डाल के और टमाटर डाल के उसको अच्छे से पका लूँगी। और टमाटर डालने के बाद मैं हल्दी नमक भी उसके साथ मिला के अच्छे से पका दूँगी। और चना आलू को मैं पहले से ही उबाल के रख दी थी, तो आलू का छिलका निकाल के मैं उसको छोटे छोटे टुकड़े में काट दिया हूँ।
और देखिए आलू भी मसाले में डाल दी हूँ और मसाले में आलू को थोड़ा सा अच्छे से मिला लूँगी तेल निकलने तक। तो तेल निकलने के बाद वो फिर मैं ये छोटा बर्तन है इसलिए मैं इसको आलू और मसाले को प्रेशर कुकर में डाल दूँगी। और प्रेशर कुकर में जो चना है उसको भी अच्छे से उसके साथ ही मसाले के साथ मिला के उबाल देती हूँ। तो देखिए मेरा ये रेडी हो गया है चने आलू की। और देखिए ये पीठा में जो प्रेशर जो इडली के छाछ में पकाई थी वो मैं दिखा नहीं पाई, उसका वीडियो नहीं कर पाई। देखिए ये मैंने निकाल दिया है पीठा। तो ये पीठे में हल्दी के जो पत्ते में जो बनता है इतना अच्छा महक आता है और इतना टेस्टी लगता है जो बोलो पूछिए मत। तो एक बार बना के देखिए। तो देखिए मेरा बेटा भी रेडी हो गया है, वो उसके मामा के घर से ही कपड़े आए थे तो नए कपड़े पहन लिए हैं। ऐसे हम लोग उसके टीका वगैरह लगा के फूल और दूध वगैरह दे के पूजा कर देते हैं। और जो पीठा बनाते हैं हल्दी के पत्ते में, वो पीठा भी हम लोग खिला देते हैं बेटे को।
तो अभी वो नमक कर रहा है भगवान को और हम दोनों को भी नमक कर दिया है। और अभी वो खाना खाएँगे दोनों बाप बेटे। तो देखिए उसके पापा वो खाना खा रहे हैं। तो मैं यहीं पर मेरा वीडियो रखती हूँ। लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट दीजिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए। Thank you.